दोस्तों जीन लोगों को दुनिया बेवकूप मानती है वो लोग जब अपना करियर बनाने पर आ जाते हैं तो वो करियर नहीं सिधा इत्यास बना देते हैं क्यूंकि एक आदमी जो 9 साल की उम्रतक ठिक से बोल नहीं सकता था बहुत दुनिया का बहुत बड़ा विगनेरिक बन सकता है तो मैं क्यूं नहीं अगर एक बन्दा तुन चल सकता था न बोल सकता था और उन्होंने अपने विचारों से फुरी दुनिया को हिला के रख दिया तो मैं क्यूं नहीं अगर एक चाय बेचने वाला बंदा देश का प्रधान मंत्री बन सकता है तो मैं क्यू ने अगर एक कुडा उठाने वाला दुनिया का महान क्रिकेटर बन सकता है तो मैं क्यू ने अगर एक मिडल क्लास लड़का गूगल का CEO बन सकता है तो मैं क्यू ने अगर एक 24 साल का बंदा 4000 करोड की कमपनी खड़ी कर सकता है तो मैं क्यों ने अगर एक इनसान जो कारपेंटर से कूली, कूली से बस कंड़क्टर और बस कंड़क्टर से एक पॉपिलर एक्टर बन सकता है तो मैं क्यों ने अगर एक इंसान जो पेट्रोल पंपन नोकरी करता था अगर वो भारत का सबसे बेश्ट बिजनेसमन बन सकता है तो मैं क्यों नहीं अगर एक इंसान जो 99 बार फेल होकर 1000 बार में बल्प का आविसकार कर सकता है तो मैं क्यों नहीं अगर एक इंसान जो मातर 19 साल की उम्र में कॉलेक छोड़ देता है और वलका सबसे यंगे CEO बन सकता है जो पुरी दुनिया की टॉप कॉम्पेटर्स बनाने वाली कमपने में अपनी कमपनी को ला सकता है तो में क्यों नहीं दोस्तों हमेशा केते हैं अपना टाइम आएगा अपना टाइम आएगा मगर एक बात याद रखना टाइम उसी काता है जो अपने सपनों के लिए मेहनत करता है दोस्तों आप वो सब कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं और आप वो सब सोच सकते हैं जो आज तक आपने नहीं सोचा दिरे दिरे इस सही लेकिन चलते रहों मंजीर हल रोज तुमारे पास आएगी मगर दूर नहीं जाएगी